हे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का रोई ट्रेजर यूट्यूब चैनल में फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करूँगा पबजी मुबाइल लाइट को क्या 3GB और 4GB RAM वाले डिवाइस के लिए लाउंच किया जाएगा पबजी मुबाइल जब एंड्रोइड के लिए पहली बार लाउंच हुआ था तब उसका साइज सिर्फ और सिर्फ 600 MB था लेकिन जैसे जैसे अपडेट आते गए जैसे जैसे फीचर एट होते गए वैसे वैसे गेम का साइज बढ़ गया और अब दोस्तों गेम जो पबजी करने लगा अब जो पबजी मुबाइल के जो डिवलॉपर से वह चाहकरी भी जो स्मोल एंड डिवाइस उसमें ये गेम को स्मूदली रन नहीं कर पाएंगे अगर उनको स्मूदली रन करना है तो उनको जो है फीचर करना पड़ेगा और गेम का साइज कम करना पड़ेगा जो कि वो आप करना नहीं चाहते तो इसलिए इन्होंने एक आप्शन देखा और पबजी लाइट को लांच किया ताकि 1GB और 2GB रैम वाले फोंस भी इस गेम को इजिली खेल पाएं बिना कोई रैक करें हाला कि आपको पबजी लाइट में बहुत सारे कम फीचर्स मिलेंगे मुकाबले PUBG Mobile बढ़ा उला लेकिन आप देख सकते हो गेम का साइज कितना छोटा है लेकिन गेम प्ले एकदम सेम तू सेम है हाला कि ग्राफिक्स थोरह सा मिलेगा लेकिन गेम पले एकदम सेम है हर गई गंस भी आपको सीम तू सेम मिलेंगे लेकिन वहीं बात अगर आपको लाग फ्री खेलना है तो गेम का साइज छोटा करना ही पड़ेगा 1GB और 2GB RAM वाले फोन्स के लिए तो दोस्तों यही कारण है कि PUBG Mobile इन्हों ने लाउंच किया ताकि 1GB और 2GB RAM वाले फोन्स भी इस गेम को लाग फ्री खेल सके अब बात करते हैं PUBG Mobile Light Future Updates में 3GB और 4GB RAM वाले फो फोन है और मेरे फोन में PUBG Mobile Light जो है इसली चल रहा है यानि कि अभी भी PUBG Mobile Light 3GB RAM वाले फोन्स में सपोर्ट कर रहा है कुछ-कुछ फोन्स में सपोर्ट कर रहा है यानि कि future updates में आपको 100% sure है कि जो 3GB RAM वाले फोन से उन फोन्स में 100% PUBG Mobile Light चलेगा तो और मेरे को personally अगर आप पू एक सबसे बड़ा कारण जिस वज़े से मुझे ऐसा लगता है कि 3GB और 4GB RAM वाले फोन्स के लिए भी PUBG Mobile Light आ सकता है वो है दोस्तो PUBG Mobile जो बड़ा वला है और जो PUBG Mobile Light जो छोटा वला है ये दोनों ही गेम अलग-अलग server में चलते हैं यानि कि ये दोनों गेम का एक दूसरे से को सो बंदे खेल सकते हो तो दोनों ही गेम का एक दूसरे से कोई भी लेना देना नहीं है दोनों ही गेम अलग-अलग server में रन करते हैं तो इसी कारण दोस्तों दोनों ही गेम को आप एक ही फोन में इंस्टोल करके अलग-अलग account बना के खेल सकते हो तो मुझे ऐसा लगता है क कि future updates में हमें जरूर देखने को मिल सकता है 3GB और 4GB RAM वाले phones में और हम PUBG Mobile और PUBG Mobile Lite दोनों ही game को एक ही phone में install करके दोनों ही game एक साथ भी खेल पाएंगे एक बात और बताना चाहूँगा कि ये game अभी भी बीटा वर्जन में है तो जैसे जैसे ये बीटा वर्जन का नया update रॉल आउट करते हैं वैसे वैसे हर update में ये और नए device को ये game support करता है तो हम उमीद करते हैं कि आने वाले official update में या फिर और नए जो updates आएगा उस updates में हमारे और जो device से उनको भी ये game support करें और आप चाहते हो कि ये game आपके अगर आपके पास 3GB या 4GB RAM वाले फोन से और आप चाहते हो आपके फोन में ये game रन करें तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादे से ज्यादा शेयर करें और लाइक कीज़ें और PUBG related वीडियो के लिए इस चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe करके रखिए बाबाई मिलते हैं अगले वीडियो में इस साजय साइनिंग आफ